हेलो चुगलीबाज में आपका बहुत बहुत स्वागत है और हम आपके लिए लेकर आए एक ऐसी खबर जिसे सुनकर शायद आपका न्यू ईयर रिजोल्यूशन भी पूरा हो सकता है। जी हाँ, वजन घटाना न्यू ईयर रिजोल्यूशन में सबसे पहली लिस्ट में नंबर वन पर होता है, अक्सर ये देखा गया है। और इस बारे में अगर पूछा जाए तो सबसे अच्छे शख्स होंगे Adnan Sami, जिन्होंने अपना 130 किलो वजन घटाया था। और इन्होंने ये बताया कि किस तरह से उन्होंने ये काम पूरा किया, वो भी बिना किसी डाइटिंग के, बिना किसी सर्जरी के, किस तरह से उन्होंने ये काम किया। वेट लॉस लिपोसक्शन सर्जरी उन्होंने कराई है, इस तरह से बहुत सी बातें हुई, लेकिन उन्होंने ये बात साफ की कि उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया है। तो उन्होंने बताया कि किस तरह से उन्होंने अपने वेट को कम किया और क्या वजह थी जिसके लिए उन्होंने इस वेट को कम करने की ज़रूरत समझी, क्योंकि सालों से वो उस भरे भारी वेट के साथ जी रहे थे और उन्हें क्या ज़रूरत महसूस हुई कि उन्होंने वेट कम करने का फैसला किया और किस तरह से उन्होंने ये वेट कम किया, ये बात उन्होंने बताई। उन्होंने बताया कि उनका उन्होंने जो अपना वज़न कम किया वो न्यूट्रिशनिस्ट की मदद से कम किया। उन्होंने किसी तरह की कोई डाइटिंग नहीं की, बल्कि लाइफस्टाइल में बदलाव किया। और Adnan Sami ने बताया कि मैंने वज़न कम कैसे किया, ये बड़ा सवाल या निशान है कि इन्होंने सर्जरी करवाई, लिपोसक्शन करवाया, लेकिन कोई भी सर्जरी नहीं करवाई है। उन्होंने ये बताया कि उनके बढ़े हुए वज़न को देखते हुए एक वक्त ऐसा आया जब डॉक्टर ने उन्हें कहा था कि उनके पास सिर्फ छः महीने का समय है और इसके बाद वो यूएसए चले गए थे। उन्होंने बताया कि मैं 230 किलो का था और London में डॉक्टर ने मुझे एक अल्टीमेटम दे दिया। उन्होंने कहा कि जिस तरह से तुम अपनी ज़िंदगी जी रहे हो, इसमें कोई आश्चर्य नहीं होगा कि छः महीने में तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हें किसी होटल के कमरे में मरा हुआ पाएंगे। और Adnan Sami ये बताते हैं कि मेरे पिता ने ये पूरी बातचीत सुनी और उस शाम उन्होंने मेरे साथ काफ़ी इमोशनल बातचीत की। उन्होंने कहा कि मैंने वो सब झेला है जो तुम्हें सहना पड़ा, हर सुख दुख में मैं तुम्हारे साथ रहा, मैंने हमेशा तुम्हारा हाथ पकड़ा और तुम्हारे हर सवाल का जवाब दिया, लेकिन मेरी एक गुजारिश है कि मुझे तुम ही दफनाओ, मैं तुम्हें नहीं दफना सकता। किसी भी पिता को अपने बच्चे को नहीं दफनाना चाहिए। तो ये एक बहुत ही बड़ी बात थी, बहुत ही इमोशनल बात थी जो Adnan Sami के पिता ने उनसे कही। Adnan Sami ने कहा कि यही एक पल था, ये एक मौका था जब उन्होंने अपने पिता से ये बातें सुनी और उन्होंने लग, उन्हें लगा कि उन्हें अपना वज़न कम करना चाहिए। अपने पिता को इस तरह की परिस्थिति में उन्हें डालना सही नहीं समझा उन्होंने, और उन्होंने कहा कि उन्होंने पिता से वादा किया कि अब वो अपना वज़न कम करके रहेंगे। वो कहते हैं कि वो टेक्सास गए और उन्हें बेहतरीन न्यूट्रिश न्यूट्रिशनिस्ट मिल गई। उन्होंने पूरी लाइफस्टाइल पूरी चेंज की उनकी, किस तरह से उन्हें जीना है, किस तरह से रहना है। और उन्होंने उनसे ये भी कहा कि अदनान को अब पूरी ज़िंदगी इस लाइफस्टाइल के साथ चलना होगा, तभी उनका वेट जो है वो एक मेंटेन स्थिति में रहेगा। इक्यावन साल के Adnan Sami ने इस पूरी चीज़ को फॉलो किया और जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है उनका, जिस तरह से वो 230 किलो के थे और जिस तरह से उन्होंने 130 किलो वज़न अपना घटाया, वो उनके लिए बहुत ही काम किया, वो वज़न घटाना उनका। और बिल्कुल ऐसे हो गए वो कि जैसे बहुत ही कहते हैं कि जवान हो गए अचानक से। लोगों ने उन्हें देखा तो वो इतने मासूम और इतने अच्छे दिखते थे कि सबको ये लगा लगा कि किस तरह से Adnan Sami ने इस तरह से खुद को बिल्कुल बदल दिया। और अगर बात करें उनकी फिल्मों की या उनके करियर की तो इक्यावन साल के Adnan Sami ने 2001 में फिल्म अजनबी के गाने तू सिर्फ मेरा महबूब इस गाने से हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू किया था। इसके बाद तेरा चेहरा, कभी तो नजर मिलाओ, भीगी भीगी रातों में, लिफ्ट करा दे जैसे कई शानदार गानों को उन्होंने आवाज़ भी दी, जो अभी भी लोग बहुत अच्छी तरह से उसे याद रखते हैं। उनकी आवाज़ तो बिल्कुल ही अलग है, जब उन्हें सुनते हैं तो बिल्कुल अलग लगते हैं। और हिंदी के अलावा अगर बात की जाए तो तमिल, तेलुगु भाषा के गाने भी उन्होंने गाए। 2016 में उन्होंने भारत की नागरिकता ले ली, इससे पहले वो पाकिस्तान के नागरिक हुआ करते थे। और इसके बाद साल 2020 में भारत सरकार ने उन्हें देश के चौथे सबसे बड़े सम्मान पद्मश्री से भी नवाजा है। और कई फिल्मों में भी वो नजर आए हैं। Adnan Sami को बहुत पसंद किया जाता है, उनकी आवाज़ को पसंद किया जाता है। आपको Adnan Sami का कौन सा गीत पसंद है हमें ज़रूर बताइए। और क्या बढ़े हुए वजन के लिए जिस तरह से अदनान ने कोशिश की, आपके साथ भी ऐसा कोई वाकया हुआ है तो हमें ज़रूर बताइएगा। और बॉलीवुड से जुड़ी खबरें तो हम आपके लिए लाते ही रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Bye bye.